नमस्कार, Times Now Navbharat पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं rakesh pandey. शाम के पांच बजने वाले हैं, वक्त हो गया है देश के सबसे पसंदीदा डिबेट शो rashtravad का। rashtravad यानी देश से बढ़कर कुछ नहीं। क्या बीजेपी को हराने के लिए वोट जिहाद वाला एजेंडा चलाया जा रहा? चौबीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी की सीटें कम आई तो क्या इसका सबसे बड़ा राज वोट जिहाद की सियासत है? सवाल यह भी कि क्या वोट जिहाद कराएंगे तभी बीजेपी को हरा पाएंगे? दरअसल समाजवादी पार्टी नेता महबूब अली के मुसलमानों की आबादी बढ़ रही वाले बयान के बाद अब महाराष्ट्र के Deputy C M devendra fadnavis ने वोट जिहाद को लेकर बड़ा दावा किया है। फडणवीस के मुताबिक महाराष्ट्र की अड़तालीस लोकसभा सीटों में से चौदह सीटों पर वोट जिहाद देखने को मिला। फडणवीस के बयान से पहले लोकसभा चुनाव के दौरान विपक्ष के नेताओं की ओर से भी वोट जिहाद की अपील की गई थी, तब भी इस पर हंगामा हुआ था। अब फडणवीस के बयान के बाद विरोधी इसे वोटों का ध्रुवीकरण करने वाला बयान बता रहे हैं। सवाल है, बीजेपी नेताओं के दावे में कितना दम है? क्या सचमुच बीजेपी को हराने के लिए वोट जिहाद वाला एजेंडा चल रहा? आज इसी मुद्दे पर डिबेट, लेकिन पहले रिपोर्ट देखिए।
आज आपण पाहतोय, या निवडणुकीमध्ये आपण बघितलं कशा प्रकारे वोट जिहाद आपल्याला पाहायला मिळाला. वोट जिहाद, या निवडणुकीतला जो वोट जिहाद आहे, अठ्ठेचाळीस पैकी जवळजवळ चौदा लोकसभा मतदारसंघामध्ये अशा जिहादी पद्धतीनं त्या ठिकाणी
तो बस इसी इसी तरह की बात करने पे आगे पोलराइज करने की कोशिश की जा रही है।
आने वाले महाराष्ट्र के सरकार के इलेक्शन में भी आपको उसी वजह से हारना होगा।
अब तुम्हारा राज खत्म हो जाएगा। आबादी बढ़ रही है मुसलमानों की इतनी, और आगे सत्ता में आ जाएंगे।
बहुत खामोशी के साथ एक साथ होके वोटों का जिहाद करो।
क्या देश में लोकतंत्र की लड़ाई एक बार फिर वोट जिहाद पर आ गई है? क्या वाकई बीजेपी को हराने के लिए खास लोगों का एक वर्ग मिशन वोट जिहाद मोड में आ चुका है? क्या महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव और यूपी में होने वाले उपचुनाव से पहले वोट जिहाद वाला नैरेटिव की बिसात बिछाई जा रही है? एक तरफ समाजवादी पार्टी के बड़े नेता और यूपी के पूर्व मंत्री का बयान है, तो दूसरी तरफ बीजेपी भी वोट जिहाद के मुद्दे पर अब खुलकर निशाना साध रही। महाराष्ट्र के Deputy C M devendra fadnavis ने वोट जिहाद को लेकर बड़ा दावा किया है। फडणवीस का दावा है, लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र की अड़तालीस लोकसभा सीटों में से चौदह सीटों पर वोट जिहाद हुआ।
आज आपण पाहतोय, या निवडणुकीमध्ये आपण बघितलं कशा प्रकारे वोट जिहाद आपल्याला पाहायला मिळाला. वोट जिहाद काय अर्थ आहे वोट जिहादचा? वोट जिहादचा अर्थ आहे, एकच साधं उदाहरण सांगतो, धुळ्यासारखी जागा ज्या जागेवर सहा विधानसभेपैकी पाच विधानसभेमध्ये एक लाख नव्वद हजार मतांनी पुढे असलेला उमेदवार केवळ मालेगाव मध्य या एकाच विधानसभेत एक लाख चौऱ्याण्णव हजार मतांनी मागे जातो आणि चार हजार मतांनी निवडणूक हारतो. निवडणुकीतली हार जीत महत्वाची नाही, कधी हा पक्ष जिंकेल कधी तो पक्ष जिंकेल, पण काही लोकांचा आत्मविश्वास एवढा वाढलाय, त्यांना असं वाटतंय आमची संख्या कमी असली तरी आम्ही संघटित मतदान करून या ठिकाणी हिंदुत्ववाद्यांना पराभूत करू शकतो. आपण म्हणतो ना, म्हातारी मेल्याचं दुःख नाही आहे, काळ सुकावतोय, तशा प्रकारे काळ सुकावताना आपल्याला या ठिकाणी पाहायला मिळतोय. ही खऱ्या अर्थानं जागृत होण्याची वेळ आहे. आज या निवडणुकीतला जो वोट जिहाद आहे, अठ्ठेचाळीस पैकी जवळजवळ चौदा लोकसभा मतदारसंघामध्ये अशा जिहादी पद्धतीनं त्या ठिकाणी आपल्याला मतदान होताना दिसलाय.
फडणवीस का बयान आते ही उस पर सियासत शुरू हो गई। ओवैसी की पार्टी ने तो सीधे सीधे बीजेपी पर ध्रुवीकरण करने के लिए वोट जिहाद की बात करने का आरोप लगा दिया, तो शरद पवार की पार्टी दावा कर रही है आने वाले विधानसभा चुनाव भी बीजेपी हारेगी।
भाजपा को अपनी जमीन खिसकती हुई नजर आ रही है। उनको पता चल गया है कि महायुति की जो सरकार है महाराष्ट्र में टोटल फेल हो चुकी है, डेवलपमेंट विकास सबके नाम पे। तो बस इसी तरह इसी तरह की बात करने पे आ गए, पोलराइज करने की कोशिश की जा रही है। अब ये लव जिहाद, वोट जिहाद, लैंड जिहाद, सारे जिहाद इनको समझ में आ जाएंगे कि जिहाद का मतलब क्या है पता है इनको। और राज्य के होम मिनिस्टर है devendra fadnavis जी, और संविधान की शपथ ली है उन्होंने, इस तरह की बात करना उनको शोभा नहीं देता। क्या ये वोट जिहाद, क्या ये लव जिहाद?
डिफीट हुआ है भाजपा का, वो सिर्फ कुछ एक कम्युनिटी ने डिफीट नहीं किया है, सारे महाराष्ट्र उनके खिलाफ है। पूरे देश में चार सौ के पार जाने वाले लोग आप दो सौ चालीस में ही अटक गए। तो इसका मतलब यह है कि अलग अलग फ्रंट पे भाजपा के केंद्र सरकार का अपयश था, महाराष्ट्र के सरकार का भी अपयश है। और इसीलिए सिर्फ आप क्या है कि मैं हार गया तो इनके कारण हार गया, ये बोलने की जो नीति रहती है, तो हारा मुझे मालूम है मैं किससे किसके कारण हारा है। आप हारे हैं क्योंकि एकनाथ शिंदे और अजीत पवार जी को साथ में लिए हैं, इसलिए आपकी हार है। आने वाले महाराष्ट्र के सरकार के इलेक्शन में भी आपको उसी वजह से हारना होगा।
लेकिन वोट जिहाद की बात अचानक नहीं आई। उनतीस सितंबर को समाजवादी पार्टी के बड़े नेता और पूर्व मंत्री महबूब अली दो हज़ार सत्ताईस में उत्तर प्रदेश में सत्ता परिवर्तन की भविष्यवाणी करते हुए ऐसा बोल गए जिस पर सियासी भूचाल आ गया। महबूब अली कह रहे हैं, यूपी में मुस्लिम आबादी अब बढ़ गई है, इसीलिए तुम्हारा राज खत्म हो जाएगा और दो हज़ार सत्ताईस में यानी आने वाले चुनाव में हमारी सरकार आएगी।
अब तुम्हारा राज खत्म हो जाएगा, आबादी बढ़ रही है मुसलमानों की इतनी, और आगे सत्ता में आ जाएंगे। ये काम तो मुगलों के बस की नहीं जो साढ़े आठ सौ साल हुकूमत कर गए, उनकी हैसियत कुछ नहीं हुई। आज गुमराह करके देश को चलाने वाले ये एहसास कर ले कि हिंदुस्तान का आवाम जाग चुका है, पार्लियामेंट ने भी जवाब दिया है, और आने वाले वक्त में इंतजार कर ले, दो हजार सत्ताईस के अंदर आप जाएंगे जरूर।
वैसे वोट जिहाद की बात कोई नई नहीं है। कांग्रेस के दिग्गज नेता सलमान खुर्शीद की भतीजी मारिया आलम ने लोकसभा चुनाव के दौरान सपा उम्मीदवार के समर्थन में कहा था कि संघीय सरकार को हटाने के लिए अक्लमंदी के साथ खामोश होकर सिर्फ वोट जिहाद कीजिए।
बहुत अकलमंदी के साथ, बहुत जज्बाती ना होके, बहुत खामोशी के साथ एक साथ होके वोटों का जिहाद करो, क्योंकि हम सिर्फ वोटों का जिहाद कर सकते हैं और इस संघीय सरकार को भगाने का काम कर सकते हैं।
ऐसे में बड़ा सवाल है, क्या बीजेपी को हराने के लिए वोट जिहाद का एजेंडा चलाया जा रहा? क्या वाकई धर्म के नाम पर वोट जिहाद हो रहा या इसे बेवजह सियासी मुद्दा बनाने का प्रयास हो रहा? सवाल यह भी है, वोट जिहाद की साजिश पर बीजेपी नेताओं के आरोपों में कितना दम है? Bureau report, Times Now Navbharat. तो ये रिपोर्ट आपने देखी, आपका परिचय आज के मेहमानों से करवाता हूं। शहजाद पूनावाला भारतीय जनता पार्टी के नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता, आदिल हसन है एम आई एम पार्टी के नेता और प्रवक्ता, दीपक रंजन है समाजवादी पार्टी के नेता और प्रवक्ता। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आदिल, बीजेपी से मुकाबला करना है तो वोट जिहाद, और अगर बीजेपी के नेता कह दें तो आप लोगों को लगता है कि ये क्या कह दिया?
अरे बड़े भाई, बीजेपी को तो ऐसे ही जनता नकारेगी। साठ दिन में छियानवे रुपया एल पी जी कमर्शियल का दाम बढ़ गया। राम रहीम को जिसने पेरोल दिया वो भाजपा ज्वाइन कर दिया, फिर इलेक्शन के बाद राम रहीम को बलात्कारी को पेरोल दे रहा है बीजेपी को, तो फिर बीजेपी वांगचुक को लद्दाख से आए उनको आने नहीं दे रहा है। किसान आंदोलन पे किया, महंगाई पे, बेरोजगारी पर, चाइना के घुसपैठ पे, मोदी जी का नवाज शरीफ क्या बिरयानी खाने पर, हर मुद्दा पे बीजेपी हारेगी। अब रेल मंत्री, रेल मंत्री जो है वो पेरू का पेरू का जो गाड़ी दिखा रहे हैं, ट्रेन दिखा रहे हैं, इंजन दिखा रहे हैं, उस पर हारेंगे। आज पूरा बिहार बाढ़ से डूबा हुआ है, नीतीश जी मस्त है दिल्ली में, नरेंद्र मोदी और भाजपा अध्यक्ष से मिलने में बिजी हैं, क्या कीजिएगा? ये सब मुद्दे हैं। बीजेपी को सिर्फ मुसलमान ही का नहीं, दलित हो, पिछड़ा हो, अति पिछड़ा हो, इवन फॉरवर्ड हो, सब चाहता है। दस साल हो गया, अब जैसे लाल कृष्ण आडवाणी मार्गदर्शक मंडली में चले गए थे, अब अब मोदी जी की बारी है। ये तो बैसाखी की सरकार है, भारत ने दिखा दिया है सर।
अरे बीजेपी की चिंता छोड़ दीजिए ना, बीजेपी के नेता शहजाद पूनावाला कर लेंगे, बाकी बीजेपी पार्टी कर लेगी, उनकी पार्टी की चिंता क्यों कर रहे हैं? लद्दाख से कौन आया, आप उनका नाम आपको ठीक से याद नहीं आ रहा है। आपसे वोट जिहाद को लेकर सवाल पूछा, उस पर आप बोले नहीं, दुनिया भर की सारी बातें आपने कर ली।
अरे सर, ये तो सोनम वांगचुक साहेब जो आए बेचारे चलकर लद्दाख के जो हरदिल अजीज पॉपुलर चेहरा है, उनको तो दिल्ली आने देते, उनको जेल भेज दिया, एक बलात्कारी राम रहीम को भेज दे रहे हैं। हरियाणा हारिएगा, जम्मू हारिएगा, अभी महाराष्ट्र हारिएगा, झारखंड हारिएगा, ये सिलसिला हार का शुरू हो गया है। देश की जनता ने ये बैसाखी की नरेंद्र मोदी की सरकार है, अब वो आपकी बार चार सौ पार का नारा फुस हो गया।
अरे तब तो और खुश होना चाहिए ना कि बीजेपी हार रही है, फिर क्यों कहने का मतलब कि ये पोलराइजेशन है, क्या है नहीं है। शहजाद पूनावाला, आपका रिप्लाई।
सर, हम कहां पोलराइजेशन की बात कर रहे हैं, हम तो तैयार है हराने के लिए।
वोट जिहाद, आप लोगों को लगता है कि वोट जिहाद की वजह से आपकी सीटें कम हुई हैं क्योंकि एक पैटर्न पर वोटिंग हुई?
देखिए, वो कत्ल भी कर दे तो चर्चा नहीं होती, हम आ भी कर दे तो हो जाते बदनाम। भाई आप तो करते हो तो चमत्कार, हम बोले कि ये हो रहा है तो हम गुनेगार। अब बता दीजिए कि मरियम आलम ने जब बोला था कि वोट जिहाद करना है तब कितने कॉन्डेमनेशन स्टेटमेंट आए थे? जब अभी महबूब अली का बयान आया कि हमारी आबादी बढ़ चुकी है इसलिए मोदी योगी को जाना होगा, तो कितने कॉन्डेमनेशन स्टेटमेंट आए? चलिए मैं आपको तथ्य बता देता हूं अब इस पूरे मामले में।
हम्म
धूले का एक एम पी का सीट है, क्योंकि हमारे आदिल भाई महाराष्ट्र में भी इनकी पार्टी लड़ती है तो ये इसको समझेंगे भी अच्छे तरीके से। धूले में छह विधानसभा है, एक लोकसभा में पांच में हम लोग लीड में थे बीजेपी वाले, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड का। छठे विधानसभा मालेगांव one ninety four, one point nine four एक तरफा वोट जाता है, बीजेपी को फोर थाउजेंड मिलते हैं, हम लोकसभा की सीट तीन हजार से कांग्रेस को हार जाते हैं, एम I am को नहीं कांग्रेस को हार जाते हैं। उसके अलावा मैं आपको दूसरा बताता हूँ, उत्तर प्रदेश रामपुर एक गांव, वहां पर सौ फीसद मुस्लिम वोटिंग, वहां पे पांच सौ घर बना के दिए, एक वोट नहीं आया। ये हो रहा है। विश्लेषण भी तो आप जब चैनल करते, बड़े बड़े चैनल आपके जैसे करते, नाविका जी बैठती हैं करती है विश्लेषण, तो वो बताती है नब्बे परसेंट मुस्लिम वोट बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस को, पचानवे परसेंट इनके पास, सत्तानवे परसेंट इनके पास, ये हो रहा है।
आऊंगा आदिल, आऊंगा।
तो मैं आखिरी में केवल इतना कहना चाह रहा हूं कि जब ये जिन्ना वाली थियरी पर भड़का कर, क्योंकि देखो जिन्ना ने भी यही किया, टू सेपरेट नेशन होने चाहिए, इस थियरी पर जाकर ये वोट मांगते हैं तो हम बोलते हैं तो हम बदनाम, और ये करते हैं तो ये ठीक है। इनकी पार्टी में M I am Muslimeen, only for Muslim party है। ये कहेंगे कि एक आध टिकट इसको उसको दे दिया, पकड़ा दिया, ठीक है, पर ये नाम में मुस्लिमीन लेकर घूम रहे भाई, इससे ज्यादा एविडेंस क्या चाहिए? हमारा नाम क्या? भारतीय जनता पार्टी, इनका नाम क्या?
ठीक ठीक है आदिल, आदिल आदिल अपनी बात कहिए।
मुस्लिमीन का इत्तेहादुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन।
और शहजाद ने जो कहा उसमें से एक सवाल है कि आपकी पार्टी में मुस्लिम है तो आप सिर्फ मुस्लिम वोट मुस्लिम वोट की बात करते हैं, तो वोट जिहाद वाला आरोप उस लिहाज से साबित हो जाता है।
राकेश भाई, मुसलमानों की स्थिति दलितों से बदतर है, सच्चर कमीशन का। ऐसा नहीं कि मैं कांग्रेस पर हम फिदा होते हैं, ये हमारी मजबूरी है कि लेसर इवल को हम चॉइस करते हैं। अब बीजेपी, आप बोल दीजिए शहजाद भाई को मॉब लिंचिंग बंद कर दे, गिरिराज किशोर हो, गिरिराज सिंह हो, नीलेश राणे हो, रामगिरी पर एक्शन ले ले।
अच्छा
और भ्रष्टाचार पर अजीत पवार कम है क्या? छगन भुजबल कम है क्या? हिमंता बिस्वा शर्मा कम है क्या? जान गई रंगनाथ मिश्रा अभी बसपा का मंत्री था, आप में आया, ई डी पूरा क्लीन चिट दे दिया।
हम्म
जनता जान रही है भाई, आप मुसलमानों को गाली देना बंद कर दीजिए ना। देखिए मुसलमानों के साथ इंसाफ कीजिए। ए एम यू किशनगंज को एक रुपया नहीं मिला, ए एम यू जामिया और ए एम यू का आपने बजट कम कर दिया, आपने बी एच यू को दिया, हम रोक रहे नहीं है। आप pre pre matric post matric scholarship को आपने कम कर दिया, मोमा का स्कॉलरशिप आपने कम कर दिया, आप माइनॉरिटी को बजट चालीस परसेंट कम कर दिया, आपने ब्राह्मण ब्राह्मण और अपर कास्ट से जो मुस्लिम मदरसा में टीचर थे, मदरसा अटल बिहारी वाजपेयी ने शुरू किया था, उस प्रोग्राम का पैसा आपने कम कर दिया।
नहीं नहीं आदिल आदिल आपकी बात का जवाब शहजाद देंगे। मैं एक छोटी सी बात कह रहा हूं, आपने कहा कि भ्रष्टाचारी कम है क्या? खोजिए, हर पार्टी में मिलेंगे आपको, लेकिन आपकी पार्टी में भड़काऊ नेता कम है क्या? मैं अगर नाम गिनाने जाऊं और पता नहीं बयान गिनाने जाऊं, यू पी बिहार से लेकर महाराष्ट्र और पता नहीं क्या क्या बयान मिलेंगे।
एक भी नहीं है बड़े भाई, एक भी नहीं है बड़े भाई,
अरे आपके यू पी के अध्यक्ष, बिहार के अध्यक्ष,
एक भी नहीं है, ये गलत इल्जाम है बस। नहीं नहीं, सब बहुत शरीफ लोग हैं। आप भैया मिलिएगा तो आपको पता चले, बहुत शरीफ लोग हैं, बहुत नेक लोग हैं, जमीन से जुड़े लोग हैं मेरे भाई।
अरे नहीं नहीं बहुत शानदार। चलिए मैं वो आगे गिनवा भी दूंगा, वो शराफत गिनवा भी दूंगा।
वो सब देखिए मीडिया ट्रायल है, सुनिए
अभी एक दो दिन पहले उसी शराफत पर बातचीत हो रही थी कि लोकतांत्रिक अधिकार है प्रदर्शन का, तो सिर धड़ की बाजी लगाएंगे, ये लोकतंत्र कहता है, तो बड़ी शराफत है।
मीडिया ट्रायल है बड़े भाई, पूरी बात नहीं सुना है राकेश भाई। राकेश भाई, राकेश भाई,
खैर शहजाद रिप्लाई करेंगे।
नहीं, इनके यहाँ पे आदिल साहब,
हमारे साथ नाइंसाफी हुई तो बोलेंगे ना राकेश भाई, ज्यादती होगी तो बोलेंगे ना।
ठीक है, बोलिए बोलिए बोलिए, पहले सुनिए।
देखिए देखिए आदिल साहब के यहाँ इतने शरीफ लोग हैं, बोलते हैं कि चौराहे से लटका दो, ये शराफत है इनकी। अब पता नहीं ये जो शरीफ नहीं है वो क्या फिर है, छोड़ देते हैं इस विषय को। आदिल साहब को मैंने बताया अभी कि एक गांव में पूरा हंड्रेड परसेंट मुस्लिम, पाँच सौ मुस्लिमों के घर बनाए, फिर भी एक वोट नहीं आया। भाई विकास का काम किया ना। अब छोड़ देते इस विषय को, तीसरे विषय पर आते हैं। ये स्टेटमेंट केवल बीजेपी का नहीं है। अधीर रंजन चौधरी पांच बार के सांसद, यूसुफ पठान बाहरी, मतलब उनके लिहाज से क्योंकि वो टी एम सी ये नैरेटिव चलाती है, वो गुजरात से आते हैं, मुस्लिम है, तो बोलते हैं वोट फॉर भाईजान not for दादा, और दादा इस बार हार गए। ये कांग्रेस ने बोला है कि सांप्रदायिक वोटिंग हुई, ये मैं नहीं कह रहा। कांग्रेस बोले तो चमत्कार, मैं बोलूं तो गुनहगार। और आखिरी बात ये देखिए, इसमें एक स्ट्रेटेजी भी है, हिंदू को बांटो, हिंदू के ऊपर करो चोट और मुस्लिम का लो वोट। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में नाच गाना हो रहा है, मठाधीश माफिया, अफजल अंसारी ने जो महाकुंभ के विषय में अभी बयान दिया कि वहां पर गांजा फूंक देते हैं सारे साधु संत, जो बयान आया कि हिंदू धर्म धोखा है, जो लगातार हिंदू विरोधी बयान दिए जा रहे हैं, ये समाजवादी पार्टी भली बात ही जानती है। इसलिए महबूब अली के बयान को ऑफिशियली कंडेम किया है क्या, पूछ लीजिए आप।
नहीं ठीक है, चलिए आदिल आदिल चूंकि सपा पर बात चली गई है, मैं दोबारा लौट कर आऊंगा। दीपक रंजन हमारे साथ हैं। आप दीपक रंजन बताइए, महबूब अली बयान एक प्रवक्ता ने कह दिया कि व्यक्तिगत बयान है तो इससे काम बन जाता है क्या? उधर से अफजाल कह दें कि गांजा फूकते हैं साधु संत, फिर उधर से कोई और बयान आ जाए, और लोकसभा चुनाव में तो कहा गया था मंच से कि वोट जिहाद की अपील की गई थी।
देखिए राकेश जी, जैसे विदाउट इंटरप्शन आपने टाइम दिया है भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को, मैं समझता हूं कि हम लोग को भी जो है विदाउट इंटरप्ट किए जो आप हम लोग की बात आने देखिए ये जिहाद जैसा चैप्टर जो है ये, अरे भाई शुरू, अरे भाई मेरे, अरे मे, अरे मेरे भाई अभी कोई समय नहीं दिया।
अरे ये शिकायत मत किया करिए भाई, मुझे शुरू में नहीं बोलना ठीक लगता है, उतना ही विदाउट इंटरप्शन मैंने समय आदिल को भी दिया। आप भी सवाल की लाइन पर रहेंगे तो आपको भी विदाउट इंटरप्शन टाइम मिलेगा। तो शुरुआत शिकायत से मत किया करिए सर, शुरुआत जवाब से किया करिए।
आप आप अपना आप अपना डिबेट सुनते नहीं हो लगता है, अपना डिबेट राकेश जी आप सुनते नहीं हो, अपना डिबेट सुनते नहीं, आप डिबेट पूरी खाने का काम करते हो।
नहीं नहीं मैं सुनता हूं सर, आ, आ, आप शायद सर प्लीज मुझे डिबेट करना मत सिखाइए प्लीज सर।
भारतीय जनता पार्टी को हिम्मत नहीं है आपकी, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को सिर्फ मुंह हिला करके हूं हूं कर रहे हो आप।
आदिल आदिल आद, आदिल सवाल की लाइन पर रहे, मैंने उनको बीच में बिल्कुल इंटरप्ट नहीं किया सर। आप भी सवाल की लाइन पर रहिए, मैं बिल्कुल इंटरप्ट नहीं करूंगा सर।
और अरे कुछ नहीं सवाल, कोई सवाल नहीं राकेश जी, आपकी हिम्मत नहीं होती है, आपकी हिम्मत नहीं होती कि आप भारतीय जनता पार्टी को उसका सवाल जवाब कर सको, आपकी हिम्मत नहीं होती है।
और शुरुआत शिकायत से नहीं, आपको जवाब से करनी चाहिए थी, और गलत मैं टोकता तो ये शिकायत करते तो बात समझ में आती। नहीं नहीं सर प्लीज, पर्सनल नहीं, पर्सनल नहीं। दीपक रंजन, आपसे जो सवाल पूछा उसका जवाब दीजिए प्लीज।
आप पता नहीं क्या करते हो, आप कौन सी डिबेट करते हो, आप
नहीं
सर आप अपनी पार्टी
इंटरप्ट लगा
नहीं, राकेश भाई पर क्वेश्चन मत
का काम करिए, चैनल का काम मत करिए।
लगा तो आप इंटरप्ट करोगे मैं कोई
उठाइए, मौका।
नहीं नहीं तो मुझे डिबेट करना मत सिखाइए सर, आपकी पार्टी ने डिबेट डिबेट सिखाने के लिए नहीं भेजा है।
जवाब नहीं दूंगा, क्योंकि आप इंटरप्ट करने के बैठते हो। और बीजेपी बीजेपी वालों को आपकी हिम्मत नहीं है, हम्म हम्म सिवाय हूं के अलावा आपकी बोलती नहीं निकलती, एक शब्द नहीं बोल पाते हो आप बीजेपी के प्रवक्ता को, एक शब्द नहीं बोलते हो बीजेपी के प्रवक्ता को आप।
प्लीज दीपक भाई, इसी में समय खत्म होता है, तीस सेकंड आपने निकाले। मैं मैं खुद को, अरे सुनिए सुनिए पहले दीपक रंजन, अरे भाई सुनिए ना, आप मोरल
अच्छा, आप अपना डिबेट देखते हो नहीं देखते हो राकेश जी?
नैतिकता का ज्ञान देने के लिए बुलाया क्या आपको?
आप अपना डिबेट देखते हो नहीं देखते हो ये बता दो।
नहीं नहीं, नैतिकता का ज्ञान देने के लिए बुलाया क्या आपको?
मैं हम्बली पूछ रहा हूं आपसे, आपने डिबेट देखते हो कि नहीं?
नहीं नहीं, आपको आपकी पार्टी की बात रखने के लिए बुलाया नैतिकता का ज्ञान, या फिर मुझे ट्यूशन देने के लिए कि मैं डिबेट कैसे कराऊं?
अगर ना देखते हो तो आज वाली डिबेट भी देख लेना कि आपने, अरे ज्ञान बिल्कुल
नहीं होता है ना दीपक भाई, प्लीज समय मत खराब करिए।
जब जब इस तरह की बातें आप करोगे तो ज्ञान मैं दूंगा ही। जब इस तरह की बात आप करोगे, मैं तो आपसे यही कहा कि आप, अरे भाई जब आपका आपका समय है तो आप आपका समय तो आप खाते हो, आप आप विपक्षी पार्टियों का समय तो खाते हो, आप विपक्षी पार्टियों
ऑन एयर समय बहुत कीमत होता है, वैसे भी हमारे पास कम समय होता है। रुक जाइए, मैं मैं रुक रहा हूं आपसे जो sir please sir please दीपक भाई प्लीज प्लीज। नहीं नहीं, मैं आप
दो
का
अपना समय खुद खा रहे हैं,
है आपके।
समय खा लेते हो आप।
आप
सत्ता पक्ष की हिम्मत
अरे भाई बोलने दीजिए ना
अपना समय खुद खा रहे हैं दीपक रंजन,
नहीं है आपको कि आप पूछ सको,
राकेश भाई।
प्लीज।
हूं के हूं के अलावा, हाँ के अलावा आपकी हिम्मत नहीं कि आप पूछ सको, आप इंटरप्ट कर सको, आपकी हिम्मत नहीं आप पूछ सको, आप पूरी डिबेट खराब करते हो राकेश जी, आप पूरी डिबेट खराब करते हो।
चलिए मैं रुक रहा हूं आपसे जो सवाल, प्लीज दीपक रंजन सर, भाई सुनिए ना दीपक रंजन, मैं रुक रहा हूं, मुझे मोरल टीचिंग मत दीजिए, इसके लिए नहीं बुलाया सर प्लीज।
तो आप मेरी बात आने दो, आप आप मेरी बात, आप विदाउट इंटरप्शन मेरी बात आने दो। तो मैंने आपसे, मैं अरे मेरे भाई मैंने भी तो आपसे, अरे मेरे भाई राकेश जी मैंने भी मैंने भी तो मैंने अरे मैंने भी तो आपसे यही कहा कि जैसे आपने उनको विदाउट इंटरप्शन आपने समय दिया, हम लोगों को भी दीजिए।
नैतिकता, हाँ सवाल जो पूछा था उसका जवाब दीजिए, मैं रुक रहा हूं।
मैंने तो आपसे रिक्वेस्ट की, मैंने आपसे क्या गलत कह दिया?
अरे चलिए बिस्मिल्लाह बोलिए, अब आगे बढ़िए भाई,
अरे बोलिए ना भाई, या कहिए कि जवाब नहीं है तो मैं आगे बढ़ूं फिर।
मैंने भी तो आपसे यही किया। अगर आपने डिबेट ना देखते हो तो एक बार रिवाइंड करके देख लीजिएगा। आप बताइए ना, मैं कह तो रहा हूं कि ये जिहाद जैसा चैप्टर भारतीय जनता पार्टी के लिए हुआ।
पांच मिनट इसी में लगा देंगे।
ये जब वहां पर जाते हैं जम्मू कश्मीर में प्रचार प्रसार करते हैं इनके होम मिनिस्टर साहब, तो वहां पे मुहर्रम में और ईद पर वहां पे सिलेंडर देने की बात करते हैं। अरे भाई यहाँ पर भी तो दिवाली आने वाली है, दिवाली में आप दे दो सिलेंडर। यहाँ पे क्रिश्चियंस का त्यौहार आने वाला पच्चीस दिसंबर, उसमें भी सिलेंडर दे दो। तो ये बांटने का काम कौन करता है? ये भारतीय जनता पार्टी। चलिए मानते हैं हमने, हम विपक्ष में हैं, हमने कोई बात गलत कह दी, लेकिन ये लोग तो सत्ता पक्ष में हैं, दस साल से इनकी केंद्र में सरकार है, इन्होंने काम क्या किया जनता के लिए वो बताए ना।
ठीक,
मैं मैं जवाब देता हूँ।
जिहाद जैसे शब्द लोगों को बांटने जैसे, आपके devendra fadnavis ने क्या कहा, इनके और गिरिराज सिंह क्या कहते हैं, इनके सदन में इनके रमेश बिधूड़ी क्या कहते हैं?
अरे मारिया आलम ने क्या कहा था लोकसभा चुनाव में?
तो आपने एक बार पूछा भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता
मारिया आलम ने क्या कहा था दीपक रंजन, याद है या मैं याद दिलाऊं?
सदन में सद, सद, सदन में रमेश बिधूड़ी ने क्या कहा था, याद है भूल गए?
फिर वही बात है, ठीक है, नहीं नहीं बहुत शानदार है, इसलिए आपको छूट मिली, ठीक है।
याद है कि भूल गए? याद है या भूल गए?
शहजाद रिप्लाई करिए।
सदन जैसे लोकतंत्र के मंदिर में क्या कहा था सदन?
चलिए दीपक जी, अगर
नहीं, इसमें शहजाद जी, इस पर शहजाद जी नहीं जवाब देंगे।
नहीं नहीं ले लेता हूं ना जवाब, अब वो शहजाद तो तय कर, अरे दीपक रंजन अब शहजाद किस पर जवाब देंगे नहीं देंगे आप थोड़े नहीं तय करेंगे, तो पहले सवाल उन तक जाने दीजिए और सुनिए कि वो जवाब दे रहे नहीं दे रहे।
रमेश बिधूड़ी के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, क्या कार्रवाई होगी रमेश बिधूड़ी के खिलाफ? कौन उनको पार्टी से निकाल दिया गया? अरे रमेश, अरे हाँ,
आप पहले ही तय कर रहे हैं कि शहजाद इस पर जवाब नहीं देंगे, तो सुनिए ना पहले शहजाद को, रुकिए।
अरे देना जवाब, मैं तो आपसे पूछ रहा हूं। अब मैं तो आप, अरे तो आप आप तो आप पूछोगे तब ना जवाब देंगे।
चलिए शहजाद पूनावाला, तो आपका सवाल टॉस तो कर दिया भाई, मैं रिपीट करूं, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है।
अरे आप पूछोगे तब ना जवाब देंगे।
चलिए शहजाद पूनावाला,
देखिए
अरे दस साल से काम किया, जनता के लिए क्या काम किया वो बताएं।
हाँ ठीक है, चलिए।
हो गया आपका, कुछ और बोलना बाकी है तो बोल दीजिए, वरना मैं बोलूँ। देखिए दीपक जी, सिलेंडर,
एक सवाल और है, यू पी में आप दिवाली में सेंटर देंगे या नहीं देंगे?
हाँ अभी हो गया या और कुछ बाकी है तो वो भी निकाल लो अभी।
उत्तर प्रदेश में दिवाली में सेंटर देंगे शहजाद पूनावाला जी या उत्तर प्रदेश सरकार देगा नहीं?
हाँ अब हो गया, फाइनल हो गया कि हो गया कि अब मैं बोलूँ? ठीक है, हाँ धन्यवाद, हाँ धन्यवाद, निकालता हूँ।
नहीं, अब आप निकालो ना, तुम निकाल, अब आप निकाल निकालो, आप निकालो, बताओ कि उत्तर प्रदेश में सेंटर दोगे या नहीं दोगे, आप बताओ, आप बता तो दोगे, हाँ ना, मैं जवाब दो।
अब निकालूंगा तो फिर भाग जाओगे आप, अब मैं निकालूंगा तो भाग जाओगे। अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, देखिए ऐसे ज्यादा वोट वोट जिहाद के बाद डिबेट जिहाद मत करो।
बहुत लंबा चौड़ा, बहुत लंबा, भाग जाओगे, भाग जाओगे आप, भाग जाओगे आप। दस साल से जनता को बेवकूफ बना रहे हो केंद्र में, डबल इंजन की सरकार ट्रबल हो चुकी है, डबल इंजन की सरकार ट्रबल में तब्दील हो चुकी है, डबल इंजन की सरकार ट्रबल में हो चुकी है।
डिबेट जिहाद का जवाब भी मुझे आता है, उस जिहाद का भी जवाब हम देते हैं, आतंकियों को भी जवाब देते हैं जिहाद का, वोट जिहाद का भी जवाब देते हैं और डिबेट जिहाद का भी देंगे। फिर मैं जवाब दूंगा तो आप भाग जाओगे यहां से, डिबेट जिहाद का जवाब दूंगा तो भाग जाओगे आप यहां से।
अरे साक्षी महाराज के सवाल पे आ जाओ, गिरा सिंह के सवाल पे आ जाओ।
अब दीपक जी कान खोल के सुनो, इनकमिंग ऑन करो, आउट गोइंग बंद करो और बातें सुनो।
गिरा उत्तर प्रदेश, उत्तर उत्तर प्रदेश की भाग जाओगे आप, भाग जाओगे आप। अभी उत्तर प्रदेश की जनता ने भगाया है आपको, उत्तर प्रदेश की जनता ने जवाब दिया है आपको, भगाया जो जिहाद सारे वर्ष करते थे, हिंदू मुस्लिम में बांटने का काम करते थे, उत्तर प्रदेश की महान जनता ने, उत्तर प्रदेश की महान जनता ने दिखा दिया।
दीपक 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 भाई मैं बीच में आता हूं। दीपक दीपक रंजन प्लीज सर, दीपक रंजन आपने सवाल पूछा, मैंने उस सवाल को टॉस कर दिया, तो सर जवाब सुना करिए। नहीं नहीं दीपक रंजन प्लीज, आप मुझे थोड़ी देर पहले ट्यूशन दे रहे थे तो वो ट्यूशन थोड़ा अपने ऊपर अप्लाई करिए अभी।
मैं इतना पूछ रहा हूं कि मेरे मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए।
अरे तो सुनिए तो भाई, सुनिए तो फिर
अरे दो सवाल पूछ लिया, अब तीसरा सवाल।
अरे ट्यूशन आप लो, ट्यूशन की आपको आवश्यकता है शहजाद पूनावाला से, rakesh pandey को आवश्यकता है, राकेश जी आपको आवश्यकता है।
पता चलेगा ना कि जवाब आया नहीं। अभी सिर्फ शहजाद की आवाज ऑन एयर जा रही है ताकि दीपक रंजन को यह पता चले कि जो उन्होंने पूछा था उस सवाल का जवाब उन्हें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अभी सिर्फ शहजाद पूनावाला बोलिए।
अब सबसे पहले इन्होंने बोला कि सिलेंडर ईद के टाइम पे दे रहे हो, दिवाली के टाइम पे दे रहे हो। भाई सिलेंडर गरीबों को मिलता है, चाहे ईद में मिले, दिवाली में मिले, क्रिसमस में मिले, हम तो गरीबों को देते हैं। हमने थोड़ी बोला कि मुसलमानों का पहला अधिकार होता है भारत के संसाधनों पर। और आपने तो मैनिफेस्टो में छापा था कि मुस्लिम आतंकियों को छोड़ेंगे, वो आतंकी कन्विक्ट हुए। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बोला कि आज आतंकी छोड़ रहे हो, कल भारत रत्न दोगे। आप तो आतंकी को क्योंकि मुसलमान छोड़ने लगे थे भाई। और आप मुझे बता दो, आपके नेता ने बोला मठाधीश माफिया होते हैं, हिम्मत है, हैसियत है तो एक बार बोलो मदरसा माफिया होता है। आप बोलिए राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में नाच गाना हो रहा था क्या? एक बार हिम्मत है तो बोलो हज में होता है, एक बार बोलो वेटिकन में होता है, नहीं बोल सकते। द्वारका में नाटक हो रहा था, ये कांग्रेस के नेता ने बोला। एक बार हिम्मत है, यदुवंशी पार्टी हो ना, एक बार बोलो द्वारका में नाटक होता है क्या?
अरे शहजाद जी, उत्तर प्रदेश
तो मैं इसीलिए कह रहा हूं कि आप लोगों का गठबंधन, हिंदू को दो गाली, सनातन की करो समाप्ति, और इसीलिए वोट बैंक के जिहाद की बात करो, यह आपने किया है।
कितना आईना देखोगे आप? हम नहीं सोच पा रहे हैं, अब कितना आईना देखना चाह रहे हो आप?
वरना बोलिए महबूब अली से लेकर मरियम आलम पर क्या स्टैंड है पार्टी का, ऑफिशियल स्टैंड बताइए।
जो एक्चुअल मठाधीश है हम आज भी उनका सम्मान करते हैं। जो मठाधीश के भेष में और जो साधु के भेष में उत्तर प्रदेश को, देश को लूट रहे हैं, उनसे हमको उनके लिए।
अच्छा, एक सेकंड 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 एक सेकंड, मठाधीश के भेष में और साधु के भेष में, एक सेकंड एक सेकंड, आप बीच में मत बोलिए।
और आज भी समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष साधु संत महात्माओं संतों का सम्मान करते हैं। राम रहीम कौन है? आसाराम बापू कौन है?
हाँ ठीक है, आपका सवाल आ गया, आप सुन लीजिए, आप सुन लीजिए सुन लीजिए, हाँ सुन लीजिए सुन लीजिए,
बापू आसाराम कौन है? बापू आसाराम कौन है? बापू आसाराम कौन है? ये बताओ शहजाद पूनावाला कि बापू आसाराम कौन है?
जवाब दे रहा हूं, बार बार लगातार नहीं बोल सकते।
आस, आसू रावण किस देश
राकेश जी थोड़ा लगातार बोल रहे हैं,
दीपक दीपक
में गया था सीता मैया
जवाब भी लेना पड़ेगा।
रंजन दीपक रंजन दीपक रंजन, आप सवाल कुछ पूछा करते हैं, मैं अरे दीपक दीपक भाई सुनिए सर,
का अपहरण करने? अरे रावण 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 किस भेष में गया था सीता?
मैं स्टूडियो में हूं फिर भी मैं आपका लिहाज कर रहा हूं, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा हूं, सुन लीजिए।
दीपक भाई सुनिए, दीपक भाई सुनिए, आप एक सवाल पूछते हैं, मैं बीच में नहीं आ रहा हूं, इसका मतलब आपका सवाल सुनकर शहजाद रिप्लाई
बताओगे
चलिए, अब उन्होंने एक बात कही, अब चलिए, इन्होंने तो बोला ना कि साधु के भेष में आते हैं तो इस प्रकार से मठाधीश को माफिया, ऐसे तो बहुत सारे पादरी पकड़े गए बच्चों के साथ गलत हरकत करते हुए, मौलवी भी पकड़े गए मदरसे में, उनके ऊपर बोलिए, बोलिए मौलवी माफिया होते हैं, बोलिए मौलवी माफिया होते हैं।
कर देंगे, तो सवाल सवाल पूछकर चुप हो जाया करिए। सुनिए,
मठाधीश तो आसानी से बोल दिया ना, लाखों मठ है, शंकराचार्य जी ने मठ की व्यवस्था शुरू की, उसको तो बोल दिया, हिंदू राम मंदिर बेकार होता है, प्राण प्रतिष्ठा में नाच गाना होता है, ये सब बोल दिया।
आसाराम बापू कौन है? आसाराम बापू कौन है? झांसाराम उनके साथ क्या कर रहे थे? आसाराम के साथ झांसाराम क्या कर रहे थे?
अब बोलो कि मौलवी और मदरसा क्या होते हैं, बोलिए।
अरे आसाराम के साथ झांसाराम क्या कर रहे थे? आसाराम झांसाराम क्या कर रहे थे?
देखा देखा, मतलब कि निशाना केवल हिंदू धर्म है, मुस्लिम वोट बैंक एक करो, हिंदुओं को बांटो और इस प्रकार से आगे करो राजनीति।
आसाराम में झांसाराम क्या कर रहे थे? आसाराम के साथ राम रहीम को पारोल क्यों दे दिया चुनाव के लिए? राम रहीम को पारोल क्यों दे दिया? राम रो राम रहीम संत है आपके लिए। आप आसाराम बापू को कहोगे संत है महात्मा है?
ठीक
इसीलिए हिंदुओं को समझना होगा, हिंदू समाज को समझना होगा कि समाजवादी पार्टी किस प्रकार का भेष
आप आसाराम बापू को कहोगे साधु है महात्मा है?
ठीक
पहनकर आती है।
आप कहोगे शहजाद पूनावाला जी?
ठीक है, नहीं नहीं दीपक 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 दीपक, मौलवी भी माफिया होते हैं, ये शहजाद पूनावाला का चैलेंज आप एक्सेप्ट नहीं कर पाए। फिर तो आतंकी किस भेष में आ जाते हैं और कौन से धर्म के नारे लगाकर सरतन से जुदा कर दिया जाता है, फिर तो उस पर भी कुछ बोल दिया करिए ना, फिर आपकी जुबान सिल जाती है।
आसाराम बापू को राकेश जी ये क्या कहेंगे? आसाराम बापू को ये क्या कहेंगे? आ, जो गलत जो गलत काम कर रहा है, जो किसी धर्म जात का है गलत कर रहा है तो मेरे लिए गलत है, जो किसी धर्म किसी जात का मेरे लिए गलत है।
चलिए आदिल रुकिए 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 आदिल, अरे रुकिए, हो गया दीपक रंजन, दीपक रंजन हो गया, आदिल आपका नाम नहीं है
नहीं नहीं, वो कह रहे जो किसी
ये बोले, ये बोलेंगे
अभी, आदिल बोलिए।
धर्म का होता है ना, नहीं मठाधीश का बोला अखिलेश जी ने,
आसाराम बापू कौन है? ये बताएंगे आसाराम बापू कौन
हाँ
आप एक बार मदरसा बोल दो ना, मदरसा माफिया होता है, एक बार बोल दो।
है? हाँ,
राकेश भाई, राकेश भाई, राकेश भाई, मैं हमेशा
हम्म बोलिए
रंजन जी नहीं बोल पाएंगे पर।
बोलता हूं कि, कि मैं हमेशा बोलता हूं, अरे दीपक जी, दीपक जी, ये समाजवादी
तो जो मैं तो बोलता रहा हूं कि जो गलत है किसी धर्म किसी समाज किसी जात का वो गलत है। ये बता दें, ये बता दें शहजाद
प्लीज, अभी सिर्फ आदिल
पार्टी का शो नहीं
पूनावाला
की आवाज ऑन एयर है, शार्प
है।
आसाराम आसाराम
शार्प बीस सेकंड है दीपक, आदिल आपके पास, बोलिए।
दीप, दीपक जी, समाजवादी पार्टी का स्टूडियो नहीं है, देश का चैनल है। थोड़ा सा कम राकेश भाई पे क्वेश्चन मत उठाइए कम से कम। मैं ये कह रहा हूं, मैंने राकेश भाई पहले भी कहा, किसी भी धार्मिक स्थल और किसी भी धार्मिक गुरुओं के बारे में नहीं बोलना चाहिए। हमारा स्टैंड क्लियर है, सबको इज्जत देना चाहिए। मेरा दो चार एक दो रिक्वेस्ट है शहजाद साहब से, भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। मधुबनी में बिस्पी एक जगह है, वहां पर वक्फ बोर्ड, कनीज फातिमा वक्फ बोर्ड है, नीतीश कुमार ने पैसा दिया, इनके सहयोगी एन डी ए है, वहां पर स्कूल बन रहा था, इनके बिचौल एम एल ए है, रोक दिया है, काम रोकवा दिया है। फुलपरास में एक संजय झा एम पी है, वहीं से वर्किंग प्रेसिडेंट जदयू के हैं, उन पर यह आरोप है कब्रिस्तान पे स्कूल बन रहा है।
फतुआ में एक इमामबाड़ा और कब्रिस्तान है, वहां पर काम बाउंड्री को रोक दिया गया।
ठीक
हाँ,
दानापुर में कब्रिस्तान की चार दीवारी रोक गई। एन डी ए की सरकार है, भाजपा की
बहुत अच्छी बात है, मैं जवाब दूं,
ठीक है ठीक है, समय कम है, एक
सरकार है और उन्होंने रोक दिया।
मैं
आखिरी
मेरा ये कहना है कि
जवाब
रिप्लाई शहजाद का ले लीजिए, रुक जाइए आदिल, आदिल समय नहीं है, प्लीज तीस सेकंड में शहजाद इनको रिप्लाई करिए, फिर ब्रेक लेना होगा।
आप हमारे से दूर कीजिएगा, मुसलमानों का वोट एक्सपेक्ट करते हैं, मुसलमान को गाली दीजिएगा तो कैसे होगा सर?
तो ये हाँ बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है आदिल जी, मैंने आपकी बात सुन ली।
मुसलमान के लिए कुछ कीजिए, उसके बाद आप इंसाफ पे आइए। आप मुसलमान के साथ तो करना पड़ेगा ना सर इंसाफ।
अब ये सब चीजें हैं तो ये समस्याएं क्यों नहीं गिनवाते ओवैसी साहब जलसे में?
जी
जलसे में क्या बोलते हैं, नसरुल्लाह शहीद हो गया, जलसे में नसरुल्लाह के लिए गीत गाते हैं।
नहीं, आपका एन डी ए का आपका एन डी ए का मिनिस्टर नीतीश कुमार है, कभी नहीं।
भाई नसरुल्लाह को छोड़ो और ये मुद्दे गिनाओ ना आप, ये मुद्दे कभी गिनाया ओवैसी साहब ने? एक ट्वीट किया हो तो बता दो।
ठीक
नसरुल्लाह को शहीद मानते हैं और जो बशीर अहमद जम्मू कश्मीर पुलिस का उसमें एक शब्द नहीं।
ठीक है ठीक है। और बार बार मंचों से बाबरी की बात, तो ये मुद्दे गिनाए करिए और अपने बैरिस्टर साहब को बोलिए कि यही मुद्दे गिनाएं। वक्त इतना ही, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।